Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे यूएई में हिंदू मंदिर के उद्घाटन के बारे में। हाल ही में जहां राम नगरी अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हुई है, वहीं 14 फरवरी को यूएई में भी हिंदू मंदिर का उद्घाटन हुआ। अयोध्या की तरह यूएई में भी पीएम नरेंद्र मोदी कार्यक्रम का हिस्सा बने। मंदिर का निर्माण बोचासनवासी श्री अक्षर पुरुषोत्तम स्वामीनारायण संस्था बीएपीएस ने करवाया है। 27 दिसंबर 2023 को बीएपीएस ने उद्घाटन समारोह के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आमंत्रित किया था। अब हम बात करेंगे यूएई में ये मंदिर कहाँ बनाया गया है। मंदिर यूएई की राजधानी अबू धाबी में अल वाकबा नाम की जगह पर बनाया गया है। यह धर्मस्थल 20,000 वर्ग मीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। हाईवे से सटी अल वाकबा नामक जगह अबू धाबी से तकरीबन 30 मिनट की दूरी पर है। मंदिर भले ही 2023 में बनकर तैयार हुआ, लेकिन इसकी कल्पना करीब ढाई दशक पहले उन्नीस सौ सत्तानवे में बीएपीएस संस्था के तत्कालीन प्रमुख स्वामी महाराज ने की थी। यूएई की सरकार ने मंदिर के लिए जमीन दी है। अगस्त 2015 में संयुक्त अरब अमीरात सरकार ने अबू धाबी में मंदिर बनाने के लिए भूमि आवंटित करने का फैसला किया था। 16 अगस्त 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फैसले की जानकारी दी और इसके लिए संयुक्त अरब अमीरात सरकार का आभार भी जताया। पीएम मोदी ने मंदिर के लिए जमीन देने के निर्णय को एक बेहतरीन कदम बताया था। इस फैसले के दो साल बाद 2017 में अबू धाबी के राजकुमार ने शाही आदेश के जरिए भूमि उपहार में दी। 2018 में अबू धाबी के राजकुमार ने प्रधानमंत्री मोदी के साथ मिलकर मंदिर के लिए सहमति दे दी थी। इसी साल यानी कि 2018 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अबू धाबी हिंदू मंदिर की परियोजना शुरू की। इसके अलावा मंदिर की शोध वास्तुकला भी तैयार की गई। अप्रैल 2019 में मंदिर का शिलान्यास हुआ था। लगभग 5000 भक्त बीएपीएस हिंदू मंदिर के शिलान्यास समारोह में भाग लेने और देखने के लिए एकत्र हुए थे। यह समारोह मंदिर के निर्माण की शुरुआत का प्रतीक था। आधारशिला रखने के बाद भारत की तीन प्रमुख पवित्र नदियों गंगा, यमुना एवं सरस्वती से लाया गया जल पत्थरों पर अर्पित किया गया। इस ऐतिहासिक कार्यक्रम में Bharat, America, Britain, Europe, Japan, Africa, चीन, दक्षिण पूर्व एशिया, ऑस्ट्रेलिया और कई अन्य देशों के भक्तों और स्वयंसेवकों ने भाग लिया था।
इस मंदिर में राजस्थान की वास्तुशैली का इस्तेमाल हुआ है। शिलान्यास के बाद 2020 में भारत में पत्थरों पर मूर्तियां उकेरने का काम जारी रहा। वहीं अंततः वास्तुकला तैयार हुई जो पारंपरिक शिला मंदिर की शैली थी। इसी तरह से मंदिर परिसर में पुस्तकालय, कक्षा, सामुदायिक केंद्र, सभास्थल, रंगभूमि बनाए जाने के लिए भी परिकल्पना की गई। अगस्त 2023 में मंदिर के लिए घड़ी आई। जब यह साकार रूप ले चुका था, मंदिर प्रशासन ने इसे रेगिस्तान में खिलता कमल की संज्ञा दी थी। इसके साथ ही तय किया गया था कि 14 फरवरी 2024 को यूएई के हिंदू मंदिर का उद्घाटन होगा। 27 दिसंबर 2023 को बीएपीएस के स्वामी ईश्वर चरण दास और स्वामी ब्रह्मा विहारी दास के साथ मौजूद शिष्टमंडल ने उद्घाटन समारोह के लिए प्रधानमंत्री मोदी को आमंत्रित किया था। अब हम बात करेंगे कि इस मंदिर की खूबियां क्या है। आबू धाबी में बना हिंदू मंदिर 108 फीट का है। इसमें 40,000 क्यूबिक फीट संगमरमर, 1,80,000 क्यूबिक फीट बलुआ पत्थर, 18 लाख ईंटों का इस्तेमाल किया गया है। मंदिर में 300 सेंसर लगाए गए हैं। बीएपीएस मंदिर Dubai Abu Dhabi Sheikh Zayed highway पर बनाया गया है। इस मंदिर के निर्माण में करीब 700 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। मंदिर को बनाने में करीब 18 लाख ईंटों का इस्तेमाल हुआ है। मंदिर की भव्यता को बढ़ाने के लिए इसमें संगमरमर का इस्तेमाल किया गया है। इस मंदिर में संयुक्त अरब अमीरात के सात अमीरातों का प्रतिनिधित्व करने वाले सात शिखर भी हैं। ऊँटों की नक्काशी भी की गई है। यूएई की राष्ट्रीय पक्षी बाज को भी इस पर उकेरा गया है। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.